हेलो गाइज, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने Mobile data को जल्दी खत्म होने से कैसे बचा सकते हो, क्योंकि गाइस सर्विस प्रोवाइडर की तरफ से जो हमें Mobile data मिलता है वो लिमिटेड होता है। किसी को एक जीबी मिलता है, किसी को डेढ़ जीबी मिलता है, किसी को तीन जीबी मिलता है। लेकिन गाइस काफ़ी सारे लोगों के साथ ऐसा होता है कि वो मोबाइल में ज़्यादा कुछ यूज़ भी नहीं करते और उनका Mobile data ख़त्म हो जाता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको मोबाइल के कुछ ऐसे सेटिंग्स के बारे में बताने वाला हूं जिसको आप ऑन ऑफ करके अपने Mobile data को लॉन्ग टाइम तक यूज कर सकते हो और गाइस आपका Mobile data जल्दी ख़त्म नहीं होगा। तो दोस्तों आज का ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, क्योंकि मैं ऐसे ही नए नए एप्लीकेशन से रिलेटेड, नए नए जानकारी से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप दोस्तों चलिए मैं आपको पहले सेटिंग के बारे में बताता हूँ। गाइज इसके लिए आपको सबसे पहले यूट्यूब में जाना होगा और गाइज आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक वीडियो को प्ले कर रखा है। गाइज आप में से काफ़ी सारे लोग यूट्यूब पे वीडियो देखते हो, सॉन्ग सुनते हो और आप यूट्यूब पे वीडियो को प्ले करते हो, लेकिन गाइज आपको यूट्यूब के सेटिंग के बारे में पता नहीं होता है, जिसकी वजह से आपका Mobile data जल्दी खत्म हो जाता है। गाइज काफ़ी सारे लोग गाने सुनने के लिए वीडियो को प्ले कर देते हैं और फ़ोन को दूर रख देते हैं और गाइज वो वीडियो को देखते नहीं हैं। उनको ये नहीं पता होता कि उनका जो वीडियो है वो किस क्वालिटी में प्ले हुआ है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है और गाइज आपको यहाँ पे सेकंड नंबर पे एक ऑप्शन मिलता है, एक सेटिंग मिलता है क्वालिटी का। जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे। गाइज यहाँ पे अगर आप हाई क्वालिटी पे वीडियो को प्ले करके रख दोगे अपना फ़ोन तो दोस्तों आपका जो Mobile data है वो जल्दी खत्म हो जाएगा। गाइज अगर आप यूट्यूब में वीडियो नहीं देख रहे हो, सिर्फ गाने सुन रहे हो, तो दोस्तों यहाँ पे आपको 144p पे सेलेक्ट कर देना है, जिससे गाइज जो वीडियो की क्वालिटी है वो कम हो जाएगी और आपका काम भी हो जाएगा, Mobile data ज़्यादा ख़त्म भी नहीं होगा। क्योंकि गाइज अगर आप 1080p या फिर 720p पे कोई वीडियो प्ले करोगे तो गाइज मैं आपको बता दूं कि आधे से एक घंटे के अंदर आपका जो Mobile data है सारा ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग है, इसको आपको कर लेना है। और दोस्तों आपको इस चीज़ का ध्यान देना है कि आपकी जो वीडियो प्ले हो रही है उसकी क्वालिटी क्या है। अब गाइस चलिए मैं आपको दूसरे सेटिंग के बारे में बताता हूँ। इसके लिए आपको प्ले स्टोर में जाना होगा। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पे थ्री लाइन पे क्लिक करना है और गाइस आपको यहाँ पे सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद गाइस आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलते हैं, ऑटो अपडेट ऐप पहला ऑप्शन जो है इस पे आपको क्लिक करना है और गाइस यहाँ पे आपको डोंट ऑटो अपडेट को सिलेक्ट कर लेना है। क्योंकि गाइस अगर आप ओवर वाईफाई कर लोगे या ओवर एनी नेटवर्क कर लोगे तो दोस्तों किसी भी एप्लीकेशन का कोई भी अपडेट आएगा तो ऑटोमेटिकली आपका जो एप्लीकेशन है वो अपडेट हो जाएगा और ऑटोमेटिकली आपका Mobile data जल्दी से ख़त्म हो जाएगा, आपको इसके बारे में पता भी नहीं चलेगा।
तो दोस्तों आपको यहाँ पे डोंट ऑटो अपडेट को सेलेक्ट कर लेना है और गाइज जब आप चाहोगे तभी आपका एप्लीकेशन अपडेट होगा, क्योंकि गाइज मान लीजिए कि अगर आप कहीं बाहर जा रहे हो और यहाँ पे आपने ओवर एनी नेटवर्क कर रखा है, ठीक है, उसके बाद किसी भी एप्लीकेशन का कोई अपडेट आता है तो ऑटोमेटिकली आपका एप्लीकेशन अपडेट हो जाता है। इससे आपकी फ़ोन की बैटरी भी ख़त्म हो जाएगी और आपका Mobile data भी ख़त्म हो जाएगा। तो गाइज़ आपको यहाँ पे डोंट ऑटो अपडेट को सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद गाइज़ आपको यहाँ पे ऑटो प्ले वीडियो का ऑप्शन मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ भी डोंट ऑटो प्ले वीडियो को सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों इससे भी आपका Mobile data जो है वो काफ़ी ज़्यादा हद तक सेफ होगा। अब गाइज़ चलिए मैं आपको तीसरे सेटिंग के बारे में बताता हूँ। इसके लिए गाइज़ आपको अपने फ़ोन के व्हाट्सअप में जाना होगा, क्योंकि गाइज़ व्हाट्सअप तो सभी यूज़ करते हैं। व्हाट्सअप में आने के बाद आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पे सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे चैट पे क्लिक करना है और गाइज़ आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा चैट बैकअप का, आपको इस पर क्लिक करना है। दोस्तों काफ़ी सारे लोग चैट का बैकअप क्रिएट करते हैं और गाइज इसको करना भी चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन गाइज यहाँ पे आप एक सेटिंग ऑन कर देते हैं, इंक्लूड वीडियोज़, और गाइज आपके फ़ोन के जितने भी वीडियोज़ हैं, व्हाट्सएप पे जो वीडियोज़ आते हैं उसका भी बैकअप क्रिएट हो जाता है और गाइज इसके वजह से भी आपका Mobile data जल्दी ख़त्म हो जाता है। तो दोस्तों आपको इस सेटिंग को बंद कर देना है, क्योंकि गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो 71 M B to be uploaded यहाँ पे लिख रहे हैं। तो गाइज इस तरह आपका भी वीडियो अपलोड हो जाता होगा, आपका भी बैकअप वीडियो का बन जाता होगा, इसकी वजह से Mobile data जल्दी ख़त्म हो जाता है। तो गाइज आपको इस सेटिंग को ऑफ कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे बैक जाना है। बैक जाने के बाद गाइज आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है डेटा एंड स्टोरेज यूजर्स का, आपको इस पर क्लिक करना है। और गाइज आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहला जो ऑप्शन मिलता है व्हेन यूजिंग Mobile data, आपको इस पर क्लिक करना है। गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो जितने भी ऑप्शन है वो टिक है, इनको आपको अनटिक कर देना है। गाइज जब आप इंटरनेट Mobile data से चलाओगे तो ऑटोमेटिकली कुछ भी डाउनलोड नहीं होगा अगर आप इसको अनटिक कर दोगे। दोस्तों काफ़ी टाइम ऐसा होता है कि हमारे व्हाट्सएप पे बहुत सारे वीडियोस आते हैं, फोटोज़ आते हैं, डॉक्यूमेंट आते हैं और गाइज जब आप इसको टिक कर दोगे तो गाइज वो ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाते हैं। आ, आपके काम की जो चीज़ें नहीं होती हैं वो भी डाउनलोड हो जाता है, जिससे गाइज Mobile data जल्दी से ख़त्म हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको सिर्फ फ़ोटोज़ कर देना है, फ़ोटोज़ इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर आप चाहते हो कि इसको भी बंद करना तो आप इसको भी बंद कर सकते हो। अब यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे एक और ऑप्शन मिलता है when connected on WiFi. Same यही चीज़ें वाईफाई से भी है। अगर आप वाईफाई से ऑटोमेटिकली डाउनलोड करना चाहते हो तो गाइज आपको इसको टिक रखना है, अगर नहीं करना चाहते तो आप इसको अनटिक कर सकते हो। तो यहाँ पे हम इसको अनटिक कर देते हैं। तो दोस्तों इतना करने के बाद आपका जो Mobile data है वो सेव होगा, बचेगा। अब गाइज चलिए मैं आपको लास्ट सेटिंग के बारे में बताता हूँ जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके लिए गाइज आपको फ़ोन के सेटिंग में जाना होगा।
फ़ोन के सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे नीचे स्वाइप करना है, स्क्रॉल करना है और गाइज यहाँ पे आपको एक सेटिंग मिलेगा ऐप मैनेजमेंट का, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ऐप लिस्ट में जाना है। गाइज ये जो सेटिंग है ये सभी के फ़ोन में होता है, आप कोई भी कंपनी का फ़ोन यूज़ करते हैं, एम आई, रेडमी, सभी फ़ोन में आपको ये सेटिंग मिल जाएगा। और गाइज यहाँ पे जब आप आओगे तो आपके फ़ोन के जितने भी एप्लीकेशन हैं आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे। गाइज आपको उन एप्लीकेशन को सेलेक्ट करना है जिनको आप बिल्कुल भी यूज़ नहीं करते हो। जैसे गाइज हम अपने फ़ोन में ऐप मार्केट का यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि गाइज हमारे फ़ोन में प्ले स्टोर है जो कि काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है, वहाँ पे हमें सभी एप्लीकेशन मिल जाते हैं, हम वहाँ से इंस्टॉल कर लेते हैं। तो दोस्तों ऐप मार्केट की हमें क्या ज़रूरत है। और गाइज़ ये बैकग्राउंड में रन करता है, हमें नोटिफिकेशन देता है, जिससे गाइज़ हमारा Mobile data भी खत्म होता है और फ़ोन की बैटरी भी। इसके लिए गाइज़ आपको यहाँ पे डेटा यूजर्स डिटेल पे क्लिक करना है और गाइज़ आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा डिसेबल Mobile data, आपको इस एप्लीकेशन का Mobile data डिसेबल कर देना है। और गाइज़ जब आप इस सेटिंग को इनेबल कर दोगे तो दोस्तों ना तो ये Mobile data को यूज़ कर पाएगा, ना तो बैकग्राउंड में रन कर पाएगा। इससे गाइज़ काफ़ी हद तक आपकी Mobile data जो है वो सेव होगा। तो दोस्तों आपको उन सभी एप्लीकेशन पे ये सेटिंग कर लेनी है जिनको आप बिल्कुल भी यूज़ नहीं करते। और गाइज़ इतना करने के बाद आपका जो Mobile data है एक एमबी भी फालतू खर्च नहीं होगा, इसकी मैं गारंटी देता हूँ। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो यार, चैनल पे नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नए नए एप्लीकेशन से रिलेटेड, नए नए जानकारी से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।